नमस्कार विद्यार्थियों, समाजशास्त्र BA 3rdsemester 12th M A PGT UGC NET के लिए आज का टॉपिक है theories of social change information technology. अध्याय है सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, सूचना प्रौद्योगिकी या तकनीक। Model paper one liner for MCQs लेकर हम हाजिर हैं। आज का पहला क्वेश्चन, भारत की सिलिकॉन वैली किस नगर को कहा जाता है? ये सीरीज आपको जनरल नॉलेज और जनरल स्टडीज़ में भी काम आएगी, विभिन्न कंपटीशन एग्जाम में भी काम आएगी। भारत की सिलिकॉन वैली किस नगर को कहा जाता है? बेंगलुरु को। प्रश्न दो, सूचना प्रौद्योगिकी यानी आईटी के माध्यम कौन-कौन से हैं? टेलीफोन, टेलीविज़न, कंप्यूटर आदि आईसीटी के माध्यम हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्राचीन भारत के प्रथम सूचना तकनीकी विशेषज्ञ कौन थे? वेद व्यास थे प्राचीन भारत के प्रथम सूचना तकनीकी। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व स्तर पर सूचना प्रौद्योगिकी यानी आईटी Information Technology का आदान प्रदान करने के लिए कौन से कंप्यूटर की आवश्यकता होती है? Super computer. Question number five, Bharat में प्रथम सेट अप कब कब लगाया गया? सन उन्नीस सौ सड़सठ में, 1967। प्रश्न छः, द कैपिटल पुस्तक के लेखक कौन है? Karl Marx. प्रश्न सात, मनुष्य जैसा कार्य करता है वैसा ही सोचता है और अनुभव भी करता है, यह कथन किसका है? यह कथन है वेबलिन का। क्वेश्चन नंबर एट, सामाजिक परिवर्तन हेतु उत्तरदायी कारकों में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी का अर्थ उन विधियों, ज्ञानों और दक्षताओं से है जिनकी सहायता से मनुष्य भौतिक और जैविक तथ्यों को नियंत्रित करता है, उपयोग में लाता है। यह कथन किसका है? यह कथन है लेपियर का। क्वेश्चन नंबर दस, किसी उद्देश्य या उद्देश्यों की पूर्ति हेतु अप्रत्यक्ष तथा उच्च श्रेणी के साधनों की व्यवस्था प्रौद्योगिकी है। यह कथन किसका है? ये प्रोफेसर सरन ने ये बात कही थी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहें। वीडियो को पसंद आने पर लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने से अधिक से अधिक छात्रों का लाभ होगा और उनको भी लाभ होगा तो आपको दुआएं मिलेंगी और आपको भी कहीं ना कहीं परीक्षा में अच्छे नंबर से उत्तीर्ण होने का मौका मिलेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं। किसने आधुनिक युग के निर्माण में यंत्रीकरण को महत्वपूर्ण माना है? ममफोर्ड ने। क्वेश्चन नंबर बारह, किसने रेडियो के आविष्कार के कारण उत्पन्न डेढ़ सौ परिवर्तनों का, वन फिफ्टी परिवर्तनों का उल्लेख किया है? आकबर ने। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, छोटे यंत्रों के प्रयोग से ही मानवीय संबंधों में विस्तृत एवं अनपेक्षित परिवर्तन हुए हैं। ऐसे अनेक अध्ययनों का उल्लेख किसने किया है? स्पाइसर ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मानव के उद्देश्यों या विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति में अणुशक्ति का प्रयोग कैसी खोज है? एक युग प्रवर्तक खोज है। यह एक युग प्रवर्तक खोज है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी का प्रथम सेटअप किसके द्वारा लगाया गया? टाटा समूह के द्वारा प्रथम सेटअप लगाया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, नई दूरसंचार नीति, आईटी अधिनियम, इलेक्ट्रॉनिक लेन देन और ई वाणिज्य की कानूनी प्रक्रियाओं के लिए कब बनाया गया था? सन 2000 में बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वर्तमान में सूचना प्रौद्योगिकी यानी Information Technology का मुख्य कौन से संगठन कार्य करते हैं? इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस, ये मुख्य आईटी सेक्टर के संगठन हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, कंप्यूटर को भेजे जाने वाले सिग्नल को टेलीफोन नेटवर्क पर संचार योग्य ध्वनि सिग्नल में कौन सी डिवाइस बदलती है? मॉडम बदलती है, इसे मॉडम बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वह प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसके द्वारा एक या कुछ विचार विचारों को अनेक साधनों के द्वारा बड़े समुदाय तक पहुंचाया जाता है? वो कहलाती है जनसंचार। क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ बढ़ने से पहले एक बार फिर अनुरोध कर दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। हमारी वीडियो को बहुत लोग देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब उतनी मात्रा में नहीं हो पाया है। मुझे मालूम है कि आप सब्सक्राइब जरूर करके हमें आशीर्वाद प्रदान करेंगे। लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करें ताकि और वीडियो को उपयोगी बनाया जा सके। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ बढ़ते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी का सर्वाधिक प्रयोग किस शिक्षा में लाभकारी है? डिस्टेंस एजुकेशन यानी दूरस्थ शिक्षा में लाभकारी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, नई पीढ़ी में बढ़ती हुई अनुशासनहीनता की समस्या भी जनसंचार के साधनों से प्रभावित है, यह बात कही थी मार्टिन स्लिन ने। ट्वेंटी टू, डब्ल्यू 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 का पूर्ण नाम क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू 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 यानी विश्वव्यापी जाल। किस कंप्यूटर के पास ऑपरेटिंग सिस्टम होता है? सर्वर के पास होता है। और ये सभी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आपको जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज़ में विभिन्न कंपटीशन एग्जाम में भी आते हैं, उस लिहाज से भी ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। एंड तक देखिएगा इस वीडियो को। ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। कंप्यूटर द्वारा किसमें डाटा को संग्रहित यानी स्टोरेज किया जाता है? CPU, central processing unit. Question number twenty five, computer के तीन मुख्य घटक कौन से हैं? इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट। प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स, कंप्यूटर का पूरा नाम क्या है? C O M P U T E R का पूरा नाम है common operating machine purposely used for technological and educational research, इसे बोलते हैं कंप्यूटर।
Common operating machine purposely used for technology and educational research, इसे पूरे इसको बोलते हैं कंप्यूटर। 27 भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कौन माने जाते हैं? भारत के सुपर कंप्यूटर के जनक हैं विजय पांडुकर भाटकर। क्वेश्चन नंबर 28, विश्व में कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को विश्व में कंप्यूटर का जनक माना जाता है। 29, सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? सबसे पहले कंप्यूटर का नाम था एनिएक, उच्चारित electronic numerical integrated and computer, इसका नाम था। इस वीडियो की अंतिम कड़ी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं हम। लैपटॉप के जनक कौन माने जाते हैं? एडम ऑसबॉर्न 1981, और पोर्टेबल कंप्यूटर की अवधारणा 1968 में एलन के द्वारा दी गई थी। अगर हम लैपटॉप के जनक की बात करेंगे तो एडम ऑसबॉर्न है 1981, और पोर्टेबल कंप्यूटर की अवधारणा 1968 में एलन के द्वारा दी गई थी। प्रश्न 31, डाटा हैंडलिंग क्षमताओं के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, analogue computer, digital computer, hybrid computer. Question number 32, mobile की फुल फॉर्म क्या है? मोबाइल जो हम यूज़ करते हैं डेली, हमारे जेब में रखा रहता है, जिसका हम सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं। आजकल म्यूज मोबाइल जो है वो social media, network, YouTube, Facebook, Instagram, इसके अलावा कैमरे का भी काम करता है, टाइम का भी काम करता है और विभिन्न तरीके के बैंक के लेन देन का भी काम कर रहा है। इसकी फुल फॉर्म है modify operation byte integration limited energy. Mobile की फुल फॉर्म है modify operating byte integrated limited energy. Question number 33, Google, G double O G L E, Google form क्या है, फुल फॉर्म क्या है इसकी? गूगल का फुल फॉर्म है global organisation of oriented group language of earth, global organisation of oriented group language of earth. 34 की तरफ बढ़ते हैं। आईटी सेक्टर के अंतर्गत क्या आता है? आईटी सेक्टर के अंतर्गत उत्तर है डेटा को मैनेजमेंट करना, इंटरनेट से संबंधित कार्य करना, ये सभी आईटी सेक्टर के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर 35, विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा चुना गया है? अमेरिकी सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर को दुनिया का सबसे तेज कंप्यूटर चुना गया है। वीडियो को पसंद आने पर लाइक, कमेंट, शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। यह सहयोग हमें अवश्य प्रदान करें। मिशन मुस्कान, मुस्कान के साथ पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।